हाज जी तो कैसा हो आप लोग मैं आपका निले इस पी अब बहुत-बहुत श्वागत गरता हूँ इस एटूब चैनल पे दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे पत्र लेखन जी हमेरे दोस्त इंदी का एक काफी इंपोर्टेंट ओफी पत्र लेखन ये चार मार्क में आप लोग के बोड़ी जाम में आएगा कच्छा दस की में बात कर रहा हूँ हलांकि ये क्लास 12 कभी अगर आप क्लास 12 के इस डूंट हो तो आप इस वीडियो को देख सकते हो क्लास 9 या 11 के किसी भी क्लास के इस वीडियो को देख सकते हो सब के बोड़ी जाम में पत्र लेखन आएगा पिछले साल ये नया टोपिक जोड़ा गया है यहां मैं आपको तो model paper में भी दिखायता हूँ, यहां पर आप लोग देख सकते हो, यह model paper है, UP board का class 10 हिंदी का आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हो, ठीक है, इसमें देखो मैं आपको नीचे आपको दिखायता हूँ, और बहुत सरे, मैं आपको बता दूँ कि हिंदी में बहुत सरे नय topic, पत सर्व से related उचेगा, और साथ ही देखो यह 18 और 19 नमबर, 18, 19 और 20 यह तीन जो प्रस्ने नय प्रस्न एड किये गए हैं, ठीक है, यहां पर आपके सब दरूप से सम्मंदित प्रस्न थे, उसके अलवा जो जैसे पठ धातू, यह लिक धातू, यह धात रूप से सम्मंदित प प्रस्न था, तो से तीन प्रस्नों को हटा दिया गया है, और उन तीन प्रस्नों को चलब, इन तीन नय debated लेट हैं, ठीक है, तो इस नय मoyal possibile G related में विडिव बना चुका हूं, आप चेनल पर जाकर देख लेना, यहां पर मैं नीचे आता हूं, ठीक है, यहां पर मैं आपको से यह जो यह प्रसंट था पहले आठ वा प्रसंट था ये जो प्रसंट थे जिनका संस्कित में आपको उत्तर देना था यह मिलेगा ठीक है और जो आप लोगो का ये निबंध था जो यह निबंद था, ये पहले नोENN नम्मर का हुआ करता था it shouldn't matter अब देखो आपका सात नम्मर का कर दिया गया quiet याई दो मार यहाँ से गटाद का, याक फ्यास, दो मार के यहाँ से आपका चारमार घट गया और आपका इक नया %8 कर दिया गया क्लाश 10 के बोड़ी जामें और 12 के भी यह क्या पत्र लेखन ठीक है तो चलो आप समझ गए अब यहां पे काफी इंपोर्टेंट पत्र लेखन है यहां पे मैं आपको दिखायता हूँ काफी इंपोर्टेंट मैंने लिया हुआ है और हो सकते हैं यह टॉपिक सेंप आप लोग लिखने का तरीका आपको बतायता हूँ कि पत्र कैसे लिखा जाता है ठीक है आप लोग लिखने का आपको तरीका मालूम होना चाहिए देखो यह पूरा मैंने लिखा हुआ है तो चलो इसको मैं बताता हूँ देखो यहां पे सबसे पहले पत्र में भी मतलब दो प्रकार के पत्र निखा जाता है वो आवचारिक पत्र के अंतरगत आता है, जिसका format ही होता है, format क्या होता है, देख सकते हो, सबसे पहले तो उपर लिखा जाता है सेवा में, उसके बाद प्रधानाचारिया जी, ठीक है ऐसे और उसके नीचे आपका विद्याले का नाम और पता होता है ठीक विद्याले के नाम पता जो नाम है विद्याले का एक लाइन में दूसरी लाइन में विद्याले का पता या एक भी लाइन में दोनों लिख सकते हो उसके बाद आपका क्या होता है बीसे होता है कि क इस बिसेय पर ोड़ से लिख रहे हो उसके बाद 1 लाइन में ठोड़ कर वहां से आप में सब्जेक्ट लिएना मुखे आपका विशे वस्तु क्या है मतलब किस टॉपिक पर लिख रहे हैं यहां पर जो आपने विशे दिया उसके बारे में आपको यहां पर डिस्क्राइब करना है पूरा का पूरा ठीक है और नीचे आप दो लाइन में आप शमापन करते हो कि जैसे मतलब किर्पिया आप कोई समस्य है तो कुछ पर हमारी समस्य को खल करने का प्रयक्न करें अबारी रहे होंगा प्रधाना रहा है और नीचे आपका जो भी नाम देना पत्र लिखते हैं वो सब होता है तो चलो कैसे लिखा जाएगा यहां मैंने एक टॉपिक लिए है पूरा अपको लिख कर दिख अगले महीने से हैं परन्तु अंग्रेजी और गडित का पुरा नहीं हो पाया है पुरा नौ होने का काड़ों का उगले करते हुए अंग्रेजी और गडित विश्यों की अतरीत कर्छाएं यानि एक्ष्ट्रा क्लास अयोजित करवाने है जो अपने विद्याले के प्रधाना अगले महीने से हैं लेकिन गडित और अंग्रेजी का पाठिकरम अभी पूरा नहीं हुआ है पूरा नहीं हुआ है उसके काड़ों का उले करते हुए आप इनका प्रधाना ध्यापों को पत्र लिखे ये टॉपिक है तो चलू कैसे लिखोगे हम लोग लिखते हैं देखो मै मैंने पहले से यहां रिक रख था है अपिक कुछ भी हो लिखने का फॉर मीट लेया, छिक देखो सबसे उपर आप यहां पर लिकोगे सेवा में, सेवा में उसके निपके प्रधानाचारिया जी लेखे जैसा कि मैं बताया कि आँछा स्कूल नंतर पता हो दूसरी में या यहां पे लिख सकते हो कोई दिक्रत नहीं है ऐसे लिख सकते हो उसके पाद आप 20 हे मैं डालो गए और किस बीसल्य में पत्र लिख रहे हो वह बीसल्य अपको यहां पर लिखना होगा तो हम लोगा वीसल्य ऊपर क्या था कि अंग्ड़ेजी और गणित का यत्रिक कच्छाओं के आयोजंद के संब्द्ध में। रिकर? सफाई के संब्द्ध में लिख रहे ही, जैसे स्कूल में नल की संब्द्ध में लिख रहे ही जिसक्ते हो, इसके बाद एक लाइन छोड़कर यह पर आपको महोद हैं यहां पर डालना होगा तक उसके पर याधन हो राएं लाई नीचे छोड़ कर यहां इसके Δ नहींspot š facultade में और वहां से आपको शुरू करने है सुरू कैसे करना है देखो अब यहां देखो यह पूरा पापन करता है कि हां आप आप क्या लिए आइसाने कि मैंने अच्छे सब्दों का भीचुन आउना करो, आप अपनी तूटी वोसी भासा में लिखो, कोई दिक्कत नहीं, आपको फूल मार्ग मिलेगा, जैसे देखो, यहां पर लिखा गया है, कि सबीने निवेदन है, कि यह लिखना ही पड़ेगा, उसके बाद जो कैसे लिखे गया, मै इस विध्याले का दस्वी कच्छा का छात्रू, हमारी अध्वार्सिक पड़िछाएं अक्टूबर माहा में होनी है, परंतु अंग्रेजी और नडिट का पाठ्य करम अभी पूरा नहीं हुआ है, पूरा नहीं हुआ है, इसका हमें लिखा था उपर टॉपिक में, कि उसका कारण भी देजिए, तो कारण यहां पर लिख देते हैं, कि इसका कारण है कि, या इसका कारण है, अंग्रेजी और गडित विश्यों के अध्यापकों का आवकास पर रहना, या अधिक आवकास पर रहना, ऐसे लिख सकते हो, या अपने हिसाब से कोई भी टॉपिक बना सकत कि इधर अगस्त महिने का दूसरा सब्ता भी बीच चुगा है यानि अक्टूबर में परिछाए है और अगस्त का दूसरा सब्ता क्या है कि बीच चुगा है ऐसे में बीना अत्रिक्त कच्छाय आयोजित करवाय पाठिकरम समय पर पूरा होना असंभव है पता हम छात्रों के भविष्य को ध्यान में रखते हुए छुट्टी के बाद पत्रिक्त कछाय आयोजित कराकर हमारा पूर्स पूरा करवाया जा शक्ता है या करवाया जाए ऐसे भी लिख सकते हो और उसके बाद नीचे से ओ लाइन छोड़कर नीचे से लिख सकते हो थोड़ा सा कि आपसे बीनम्र प्रात्ना है कि अंग्रेजी और गणित विष्यों की अत्रिक कछाय आयोजित करने की किरिपा करें हम छात्रापके अभारी रहेंगे तो ऐसे आपको पूरा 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 लिखना है इसमें जो यह पूरा पीसाय में मैं लिखा है आप अपने हिसाब से बना कर भी लिख सकते हो कि कैसे आप रिक्वेश्ट करोगे अपने परधाना ड्यापक से अत्रिक कछा लगाने का एक्स्ट्रा क्लास लगाई जिससे आपका स्लिबस गरित और अंग्रेजी का पूरा हो सके आप अपने इसाब से पूरा पूरा यह जितना मैटरियल है यहां पर लिख सकते हो ऐसा नहीं कि जैसा मैंने यहां पर लिखा है वैसे ही आपको भी लिखना है और उसके बाद नीचे थोड़ा सा आप यहां पर आप अपना जो भी आपका नाम है यह जो मैटर यहाँ पे लिखा गए उसको इस साइड में भी लिख सकते हो, कोई दिकत नहीं है, लेकिन ज्यादा बेटर हैगा आप इस साइड में लिखो, ठीक है, यहाँ पे लिख सकते हो, आपका आग्याकारी सिस्थ है, और चुकि आप हाफ वेरली जाम दे रहे हो, तो यहाँ पे आप लिख सकते हो, और दिनांक, जिस दिनांप पत्र लिख रहे हो, मानलो आज 29 तारिक है, तो मानलो में 29 आप, दोज़र पेस, ऐसे लिख दिया, जो भी दिनांक को यहाँ पे आप आप आपका आग्याकारी सिस्थ से, और यहाँ आपका आपका नाम, अगर बोडी जाम लिख अगर हाफ यह लिख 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 रहे हो, तो आप अपना नाम लिख सकते हैं, कोई दिकर नहीं, ठीक और क्लास यहाँ पे लिख दे रहा कि आपके किस क्लास के स्टूइन तो सिंपल, इतना आप लोग लिख सकते हो, तो आपको फुल मार्क, जो चार नमबर का यह पत्र है, आपको चार मार्क मिल जाएगा, तो यह था आप लोग का, इस टॉपिक पे, यह जो टॉपिक था, मतब इस्कूल के प्रिस्पल को प्रातना पत्र लिखना था, इस प्रिकर, मतब कई परकार के प्रातना पत्र होते हैं, जैसे बैंक अधिकारी को मालो, आपका एकाउंट ट तो बैंक मैनेजर को आपको प्रातना पत्र लिखना है, तो उससे रिलेम अधिक करेंगे, सारा प्रातना पत्र, सारे टॉपिक ये-कर बता दूँगा, उस ही तापयिशां में आ जाएगा, या जो मैं टॉपिक बताऊंगा, उससे डिलेम टॉपिक रहेगा, तो आप असान कर लेना यह आपको इस्टडी में काफी खेल करेगा यहां पर आपको प्रिवियस एर पेपर उसके लवा और नोट्स और अन्नी मॉडल पेपर साथ इस्टडी मैट्रियल दिल्टी में मिल जाएंगो तो यह आप अप्लिकेशन गोगल प्लेशोर से डाउंडोल कर सकते हो तो चलो मैं मिलता हूँ आपसे नेक्ष्ट वीडियो में आसा करता हूँ यह वीडियो आपको काफी अच्छी लगे होगी वीडियो अच्छी लिए चाना को सब्सक्काइब करते हैं वीडियो के लाइक कर देना और अपने सारे दोस्तों में भी इस वीडियो को शेर कर देना मै मैं आपको फिर एक बार बता दूं कि यूपी बोर के ट्राश्टेंट में ये नया टॉपिक जूड़ा हुआ है इस साल 2024 के बोड़ी जाम के लिए ठीक है 2023 में पत्र लेखन टॉपिक नहीं था लेकिन इस साल जूड़ा गया है ठीक है तो मैं मिलता हूँ आप से नेक्स्ट ब